हलो फुरेंट हम लोग फ्रिशनावली 1.4 स्वर्व करने वाले हैं फ्रिशनावली का नाम है बास्तिविक संग्या है तो पिछली वीडियो में अगर आपने नहीं देखी है 1.2, 1.3, 1.1 तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी तो साथ ही आप चैनल को कर लिए सब्सक्राइब ताकि आपको इस तरीकी वीडियो की नोटिशन सबसे पहले मिल सके तो चलिए स्वल्व करते हैं पहला कोश्यन पहला कोश्यन है 3 वटे 8 की दसमलव परिसार में गढ़ना कीजिए दसमलव परिसार में गढ़ना करना यानि दसमलव में लिखना है जो तीन वटे 8 लखा हुआ है तो उसको कैसे करेंगे? आईए मैं आपको आता हूं जो थ्री है वो छोटा है 8 है बढ़ा तो अब हमें दसमलव परिसार में करना होगा तो दसमलव के लिए उसके पर लगेगा तो समलाव अब यहां पर भी शूनने लग जाएगा तो हो जाएगा तीस अब आठ का इसमें देखिए भाग करेंगे आठ सो को बत तीस तो जादा हो गया बत तीस आठे कमाट अर्ट में सुला रखती है चौवीस तो कितनी बाड जाएगा तीन बाड है तो अब यहां पर हम दोग शूने लगा सकते हैं क्योंकर पहले ही इसमें गजू नवह लग सकते ह'RE तो अब हमें जो इसमें गजूने लगाना पड़ा टा तो हैं पर डगा समय उस्ते छोनव लग आना है तो उसके लिए हमें सब्सक्राइब कर देंगे साथ का शपपन मैं से तो हो जाएगा बजेगा चार फिर गुणेगा अब यह भी छोटा है तो फिर शून लग जाएगा तो अब ऐसा पाड़ा पड़ना है कि 40 कट जाए अब जो कुशन में कह रहा है कि दसमलाव परसार की रूप में गड़ना करना है तो दसमलाव परसार यह आ गया है करना करने पर अब यह है यहां पर लिख लेता हूं मैं शून ने दसमलाव थ्री सेविन फाइव गया आंसर अब करते हैं कुशन टू कुशन टू है दसमलाव के कितने इस्थानों के बाद सिक्स बटे बारा सो पचास का तसमलाव परसार सांत होगा तो सबसे पहले इसको में लिख लेता हूं 6 बटे 1250 ये लिखा हुआ है अब 6 जो है समसंग क्या है ये भी सम में आता है यहाँ आखरी में शूने हैं 2 से कड़ गया 6 तीन बार अब इसको 2 से काड़ते हैं 12 बारा 25 तो ये हो गया 625 और आगया 3 3 बटे 625 तो 625 25 तीन अब जो तीन है वो इससे छोटा है अब हम इसी पतार शूने लगाएंगे पहले लगाएंगे शूने फिर दसम लओ अब यहाँ पर लग जाएगा शूने एक शूने से तो होगा नहीं तो यहाँ पर एक शूने और बढ़ा देते हैं तो पहले शूने के लिए तो हमने शूने और दसमलब लखते हैं अब जो दो शूने बढ़ाएंगे उसको भी यहाँ पर भी दो शूने बढ़ा देते हैं अब जो संक्या से कटेगा वो अब लिखते जाएंगे याँ पर तो 625 से अभी काटेंगे 3000 को तो करते हैं 625 का 3000 में भाग दिया तो ज़्यादा होगा पांच वार से तो चार वार में आएगा 2500 याँ पर लिख देता हूमें 4 और साती साथ यहां पर लग देथा होने 2700 में अ शूने से nonsense आएगा फिर सिर शूने आएगा अब 10 में से 5 निया पर पांच और यहां पर सिल जाएगा någraніaux इन प्रव यह पांょ यहां यह शे घासो है फिर भी ज्यादा है यह 62 तमसे स्जूने लगाना होगा ठीक है अब हमें यहां पर शून बढ़ाने की जोड़त नहीं है क्योंकि पहली ही लग जाते हैं शून है उसके बाद नहीं लगाते हैं अगर हमें यहां पर शून बढ़ाते हैं नीचे के साथ जब हम काटते समय शून बढ़ाते हैं तब हमें यहां पर शून बढ़ाने की ज 375 आठ से किया तो आया 5000 तो आठ से 5000 जो है पूरा कट गया कि कटा कटा कितनी बार आठ पार तो यहां पर लग देते हैं एट को गुड़े गुड़े कुश्चन के साथ फिर से आते हैं तो कुश्चन पूछ रहा था कि दसमलव के कितने इस्थानों के बाद जो कुश्चन लखा हुआ था 6 बटे 1250 पर सांत होगा यानि कटे का पूरा तो कितने कितने इस्थानों के बाद तो इस्थान है एक दो तीन चार चार इस्थान हुए तबी ये कटा है अब यहाँ पर कुश्चन में जो लखा था 6 बटे 1250 का दसमलव फिरसार चार इस्थानों तक सांत है तो ये हो गया यहीं पर अंसर अब कुश्चन नमर करते हैं 3 अब जो तीसरा कुश्चन है वो है बिना भाग बिदी के 15 बटे ब्रैकट के अंतर लखा है 15 बटे 4 प्लस 5 बटे 40 ब्रैकट है बंद को दसमलव रूप में ब्यक्त करें बिना भाग बिदी दोरा अभी तो हमने ये भाग के दौरा एसे दस्वनल परसार की रूम में कर लिया था लेकिन अब बना भाग के हमें करना है तो कुशन है ये तीसरा अब जो कुशन लिखा है पंदरा वटे चार ब्रैकेट प्लस और पांच वटे चालीस ब्रैकेट बन हमें भाग तो करना नहीं है तो यहाँ पर एलसेम ले ले लेंगे तो आएगा चालीस अब 4 से 40 कितिवा कड़ गया दस बार अब 10 का करेंगे पंदरा में तो आजाएगा डिर्ड का चालीस से किया एक बार कड़ गया एक गिया पांच से तो आ गया पांच अब इन दोनों का प्लस कर दिया तो 155 बटे 40 तो अब इसका मल्टिप्लाइ करेंगे 25 का उपर 25 का नीचे मल्टिप्लाइ करके हमने 25 उपर 25 नीचे लग दिया है तो 155 का 25 से मंटिपले कर देंगे तो आ जाएगा 3875 बटी में 40 का 25 से मंटिपले कर देंगे तो आ जाएगा 1000 1000 में 30 है 1 2 3 अब हमें इसमें निकालना है दसमला प्रशार एक दो तीन शून है तो तीन संक्या पाद दसमला प्रशार लग जाएगा एक दो तीन तो तीन तीन दसमला आठ साथ पांच एक, दो, तेन, एक, दो, तेन और यहां पर लग जाया दसम लाओ कि आ गया आनसर यवार फिषर समझाता हूँ यवार फिषर देखी यदिया फिषर दे अधिए ये कुशन में दिया था, ये लिखा अव एलसम लिया चार और चालिस का आ गया एक से पांच चैप किया आगया पांची अब चालीस इसी बगार लेखा रहेगा दिएड़ सो पिलस पांच एक सो पच्पन गोड़े 25 उपर लेखा 25 नीचे लेखा तो 25 इस ऐसी जंक्या जिससे ये जो है आंसर प्राप्त होगा तो 25 थोड़ा साथ को याद रखना होगा अब जो 40 और 25 का इसका मल्ड़ी बलागिया आगया एक हजार 155 और 25 का मल्ड़ी बलागिया आगया तीन है आठ सो पचत्तर अब एक हजार में तीन श्यून है एक दो तीन तीन संक्या बाद दसमलब लग जा याँगा आंसर अब करते हैं कोशन नमबर फोर कोशन फोर है परिमे स रंख्या 257 बड़े में लगा है 5000 के हर को लगा है टू की पावर एम गुड़ें फाइफ की पावर एन के रूप में लिखिये जहां एम तथा एन तिरनेतर पूरांग है इसके बाद बिना बास्तविक बिवाजक के इसका दसमलब परिसार लिखिये तो बिना बास्तविक बिवाजक करके हमें लिखना है तो सबसे पहले हम लोग जो कुशन में दिया है वो लिख लेता हूं मैं 200 अब इसका भाग करते हैं 5000 का 257 से तब ही तो मिलेगा हमें दसमलब परिसार तो 5000 भाग करते हैं 257 तो अब यहां पर 5000 ज्यादा है इससे तो यहां पर लगेगा शून में दसमलब तब ही यहां पर लगेगा शून में तो यहां पर हो गया 2550 यहां पर 5000 है तो यह कम है तो एक शून और बढ़ा देंगे यहां पर एक शून यहां भी बढ़ जाएगा तो अब इससे ज्यादा हो गया अब काट सकते हैं हम इसको 5000 से तो 5000 का ऐसा पाड़ा पड़ना है कि यह कड़े जाए या इससे कम हो जाए तो हो चुआ का तो पाइस खड़े जाएगा आ जाएगा तो एगा 25000 अब शूने सा शूने शियूने आएगा फिर शूने आएगा सैबनजा तो वैरा सेविन पांच दूंजugen पाज़ा यह कुछ gam crashed दो गया इस तो साथ-ससब तो खहर से कम हैं तो यहां पर एक शून और करभ memorization Re 복 बंडे जो यह उसकि अपर घृत है उसमें गवाज़ा सकते हैं इस यहांपर बढ़ाने की योड़ नहीं है हैं और आवे यहां पर हो गया साथ घार यह वना पॉंच च हार तो यह एक बार हम चछाए गमाइगा 5500 जाएगा तो फिर शूने फिर शूने फिर शूने आप साथ मैंसे पांच गया बचाद दो तो यह होगा दो हजार यह होगा पांच हजार पांच हजार का ऐसा पाड़ा बना है सरी यह तो अभी कम है तो इसमें एक शूने और बढ़ा देंगे तो जाएगा पीस हजार तो यह चार बार कड़ जाएगा चार बार कड़ जाएगा पांस से बीस अजार ठीक है तो यह कड़ गया चार बार इसका दसमलब पिरसार आ गया जीरो दसमलब जीरो पांच वन फूर तो यह तो आ गया दसमलब पिरसार परिमे संक्या और जो परिमे संक्या बोली ये लिखी है कि हर को 2 के पावर M गुड़े 5 की पावर N की रूप में लिखी है तो हमें ये भी बता दिया है कि 2 आएगा और 5 आएगा तो 2 और 5 से कटेगा यानि हर ये है परिमे संक्या का तो इसके हमने क्या किया आप जो गुड़े निकाल लिया यानि LCM निकाल लिया तो मैं आपको रफ में बताता हूँ दीखी मैं रफ में यहाँ पर LCM निकाल लिया इसका 5R का तो यहाँ पर 2 किते हैं 1,2,3 तो यहाँ पर मैं लिखूंगा कोशन में तो लिखाई है 2 तो आया 2 गुणे 2 गुणे 2 तो 2 जो है कितनी बार है एक दो तीन बार है तो यहां पर हमने तीर लिख लिया तो म की जहां पर आ गया 3 अब है 5 तो 5 कितने हैं एक दो तीन चार चार यहां 55 का किया 35 कश हो ऑह 25 को पृलकिए 25 कश भर कट गया 5 से फिर किया 5 आया और यहां पर एक आया 5 से ख़िखम 5 ठीक है तो 5 एह और का factor कर लिया तो 5 आया 4 और दो आया 3 तो यह तो हो गया 1 जो होगा था कि दसमलाव परसाद ये निकला आया ठीक है ये था कोशन में दसमलाव परसाद ये निकला आया और जो ये था 2 गोडे sorry M की रूप में लखा था 2 की पावर M गोडे 5 की पावर N तो इसकी जहाँ पर ये आ गया 3 और 4 अब यहाँ पर भी लख देता हूँ मैं दसमलाव ठीक है दोनों आंसर एक साथ हो जाएंगे 0 0 5 1 4 तो ये आ गया आंसर तो ये कोशन 4 इस पर कर सॉल्प हुआ है तो आपको ये रफ कार है ये ठीक है ये LCM निकलना रफ कार है इसको रफ में करना तो ये है फियर तो इसको आपको फियर में कर लेना ये 4 कुशन है ठीक है अब कुशन 5 ए मैं पढ़ता हूँ कुछ बास्तविक संख्याओं के दसमलाव परसार नीचे दरसाए गए है परतेग इस्तिती के लिए निर्दारित कीजिए कि यह संख्या परी में संख्या है या नहीं यदी यह परी में संख्या है और P Q के रूप मैं की है तो Q के आवाज गुडन खंड के बारे में आप क्या कह सकते हैं ये कॉशन काफ जदा बड़ा है लेकिन काफ जदा सिंबल है तो आपको कर लेना है कोशन 5 है कोशन 5 का पहला है दिया है 4 तो ये कोशन है 5 का पहला कोशन है 4, 3, दसमलव 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो इस पर कर लगा है यहाँ बर लगा है दसमलव आपको यह ध्यान करना है कि दसमलव कितनी संक्या के पहले लगा है एक दो तीन चार पाँ छे साथ आठ नो संक्या के पहले लगा है तो नो शूने आएंगे एक एक तो लगे गई ही एक तो तीन चार पाँ छे साथ आठ नो दस सरी दस नहीं नौ है ठीके तो नौ शूर ने लगेंगे नौ संक्या लगी है आगे फैक्टर कर लेना होगा जो मैं आपको बता है अब आज बढ़ंखंड एलसीम निकल लेना होगा इस परकार से निकलते हैं इसका तो रफ का रहे है तो इसके लिए के साथ सिदा सिदा में लिख देता हूँ 10 की पावर 9 अगर 10 इंटू 10 इंटू 10 इंटू करोगे आप लो तो आ जाएगा ये संक्या जाएगी और लिख देता हूँ 4 अब इसमें जो दसमलब है इसका ओपियो कलिया है जैसे इसको दसमलब को हटाया तो यहां पर शू ने आ गए अब आ जाएगा 4 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीक है तो यह हो गई परी में और अगर आप चाहो ये हर है तो हर को आप लोग इस परकार से भी लिख सकते हूँ ये 10 की पावर 9 है तो यहां पर लिख सकते हो 2 गुड़े 5, 5 की पावर हो जाएगा इसकी भी फैक्टर और कर रहे हैं 5 पाजयों पावर थी वो 9 की पावर लगी रहेगी और उपर लग देंगी ये संक्या 4, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीक है अब इसका दूसरा करता हूँ मैं और हां एक चीजमें गुल गया, यहांपर एक लाइन भी लिख लेना आपका याह परी में संक्या 2 है और जो कुशन 2 है वो इस प्रकार से लखा हुआ है तो यह आपरी में संख्या है अता यह आपरी में संख्या है यह जो है अती लगू में आते हैं कुशन लॉंग में बनकर नहीं आते हैं अता यह आपरी में संख्या है अब ये आपरी में संक्या है तो है कैसे तो आपरी में संक्या इसलिए है क्योंकि यहाँ पर कुशन में इस प्रकार से बिंदी लगी हुई है यानि इसका मुलब होता है कि यह जो है बार बार आते रहेगा जैसे देखी यहाँ पर है एक शून है यहां पर दो शूने हो गए, यहां पर तीन शूने हो गए, यहां पर चार शूने हो गए, तो यहां पर ऐसे ऐसे पांच हो जाएंगे, छे हो जाएंगे, साथ हो जाएंगे, साथ हो जाएंगे, नो हो जाएंगे, तो ऐसे ही बढ़ते जाएंगे, तो यह जो कुशन है, यह तो होगा ठीक है